अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है origin of species. पिछले लेक्चर में हम डिस्कस कर चुके हैं डार्विन के बारे में, चार्ल्स डार्विन जिसे हम फादर ऑफ एवोल्यूशन भी कहते हैं। हमने ये देखा, हमने ये समझा कि किस तरह से वो वर्ल्ड टूर पे जाते हैं इन 1831, डिफरेंट कॉन्टिनेंट को स्टडी करने के बाद, आ, कुछ स्पेसिमेन की और फॉसिल की कलेक्शन करने के बाद उनकी वापसी होती है 1836 में। 1836 के बाद चार साल में वो डिफरेंट तरह से उसको स्टडी करते रहे और 1840 में वो अपने जितना भी डेटा उन्होंने कलेक्ट किया था उसको कंपाइल करते हैं और 1844 में वो एक एसे लिखते हैं जिसको उन्होंने पब्लिश नहीं करवाया होता, जिसका नाम था origin of species. यानी कि ये किस पे डिपेंड करती थी, ये जो स्पीशी की ओरिजिन था यानी कि जो एवोल्यूशन था उस पर बेस करता था ये एसे। लेकिन उनके पब्लिश करवाने से पहले ही 1858 में एक और साइंटिस्ट जिनका नाम अल्फ्रेड वेलिस था, वो origin of species से ही मिलते जुलते टॉपिक पर या इसी टॉपिक पर आप कह सकते हो डार्विन के वर्क से ही मिलता जुलता काम लीनियस सोसाइटी में जो लंदन में मौजूद है बेटा, वहाँ पर वो पब्लिश करवा देते हैं। अब जो चार्ल्स डार्विन थे वो क्या करते हैं कि जो ऐसे अल्फ्रेड वेलिस ने लिखा था, यानी कि अभी तक उन्होंने अपना ऐसे पब्लिश नहीं करवाया था और पूरा एक साल वो अल्फ्रेड वेलिस के काम को दोबारा से आप कह सकते हो रिसर्च करते हैं। जो पाँच साल में उनकी कलेक्शन थी, जो डेटा था, जो रिसर्च थी, वो उस पर काम करते हैं और फिर अपना ऐसे आप कह सकते हैं पब्लिश करवाते हैं उसी लीनियस सोसाइटी में जो कि लंदन में मौजूद है इन 1859। यानी कि अल्फ्रेड वेलिस ने origin of species से मिलता जुलता ऐसे ही 1858 में दिया। एक साल वो अपने और अल्फ्रेड के वर्क को कंपेयर करते रहे और 1859 में अपनी एक कह सकते हैं एसे को उसने पब्लिश करवा दिया जिसका नाम था origin of species. Students, Darwin की इस ऐसे जिसे हम origin of species कहते हैं ने काफ़ी रिलीजन को आप कहोगे कि चैलेंज किया, क्योंकि बेटा जितने भी मज़हब हैं उन सब में एक कॉन्सेप्ट है कि उन जितने भी ऑर्गेनिज्म मौजूद हैं, जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म मौजूद हैं, उन सबको बनाने वाला खुदा है, चाहे वो किसी भी मज़हब में वो डिफरेंट हो सकते हैं। पर ये चार्ल्स डार्विन वो इंसान जिसने फर्स्ट टाइम ये बताया था कि जो स्पीशीज़ हैं, जो ऑर्गेनिज्म हैं, उन्हें स्पेशली क्रिएट नहीं किया जाता, उन्हें कोई खुदा उसी फॉर्म में नहीं बनाता, बल्कि वो ओरिजिनेट होती हैं, वो बनती हैं किसी दूसरी स्पीशी से। अब origin of species जो एक ऐसे था वो दो पॉइंट्स पर बेस कर रहा था। एक जिसे उसे नाम दिया descent with modification, number two जिसे हम कहते हैं naturalselection and adaptation, जिसमें सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे descentwithmodification। आपको पता है डिसेंट क्या होते हैं? डिसेंट बेटा एक स्पीशी जिसके अंदर चेंजेस आती हैं हम उन्हें एंसेस्टर कहते हैं, और चेंजेस के बाद जो नई स्पीशी बनती है उसे हम डिसेंट कहते हैं या डिसेंडेंट कहते हैं। लेकिन यहाँ पे उसने नाम क्या दिया, descentwithmodification।
इसके अकॉर्डिंग इस पॉइंट में एक्सप्लेन करता है डार्विन कि जितने भी ऑर्गेनिज्म हैं वो किसी एक ही एंसेस्टर से बने हैं और ग्रेजुअली इन्वायरमेंटल फैक्टर के चेंजेस आने की वजह से वो एक दूसरे से डिफरेंट होती गई और एक स्पीशी ने किसी दूसरी स्पीशी को अराइज कर दिया। इसकी वो एग्जाम्पल देते हैं ट्री ट्रंक से। जैसा कि यहाँ पर आप ये शेप देख रहे हो, ये किसकी शेप है बेटा? ये एक ट्री की शेप यहाँ पर मैंने ड्रॉ की है, लाइक ये उसका ट्रंक है, ये उसके रूट्स हैं। तो डार्विन के अकॉर्डिंग हम सब एक कॉमन एंसेस्टर को, चाहे हम जितने भी कॉम्प्लेक्स हो जाएं, जितने भी वेल डेवलप हो जाएं, हम सब एक बेसिक एक सिंगल एंसेस्टर को शेयर कर रहे होते हैं, जो है प्रोकैरियोटिक यानी कि किंगडम मोनेरा, या आप जिसे कह सकते हो बैक्टीरिया। इसके अकॉर्डिंग अर्थ पर सबसे पहले क्या बने? बैक्टीरिया बने। बैक्टीरिया में कुछ चेंजेस आई, यानी कि प्रोटिस्टा बने, लाइक एल्जाई बने, प्रोटोजोआ बने, फंजाई लाइक प्रोटिस्ट बने। अब यहाँ से क्योंकि एक सिंगल ट्रंक, एक सिंगल रूट से हम बिलोंग करें और मजीद यहाँ पर देखें किस तरह से ब्रांचेस निकल रही हैं और किस तरह से एक स्पीशी किसी दूसरी में कन्वर्ट हो रही है। ये क्या कहलाता है? ये कहलाता है descentwithmodification, यानी कि एंसेस्टर जो कि एक पेरेंट है उनके बेबीज में इन्वायरमेंटल फैक्टर की वजह से इन्वायरमेंट में सर्वाइव करने के लिए कुछ चेंजेस आई, वो मॉडिफाई हुए और एक नई स्पीशी में कन्वर्ट हो गए। लाइक प्रोकैरियोट यानी कि बैक्टीरिया से क्या बना? सिंगल मेम्ब्रेनस यानी कि यूनिसेलुलर यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म, उसने फिर प्लांट लाइक प्रोटिस्टा बनाए जिसे आप कहते हो एल्जाई, उसने प्रोटोजोआ बनाए और उसने फंजाई बनाए। फिर यहाँ पर आप देखो अगर हम जस्ट प्लांट को देखते हैं तो प्लांट में सबसे पहले ब्रायोफाइट बने, ब्रायोफाइट से फिर ट्रेगियोफाइट, ट्रेगियोफाइट ने मजीद दो ब्रांचेस जिसे वो एग्जाम्पल देते हैं फॉक से। बेटा आपको पता है फॉक क्या होता है? डाइकॉटोमस जिसे हम कहते हैं, जिसकी दो ब्रांचेस होती हैं। ट्रेगियोफाइट दो में डिवाइड हुआ, एंजियोस्पर्म और जिम्नोस्पर्म, और इस तरह से मजीद भी ब्रांचेस बनती चली गई। यहाँ पर अब मैंने सेकंड एग्जाम्पल ली एनिमल की कि एनिमल कहाँ से अराइज हुए हैं? प्रोटोजोआ यानी कि एनिमल लाइक प्रोटिस्टा से। प्रोटिस्टा कहाँ से अराइज हुआ है? बैक्टीरिया से। अब एनिमल दो तरह के बन गए, इनवर्टिब्रेट, वर्टिब्रेट। इनवर्टिब्रेट की मजीद आप कह सकते हैं ब्रांचेस आना शुरू हो गई, शाखें बनना शुरू हो गई, और वर्टिब्रेट भी, वर्टिब्रेट की मजीद चार से पांच ब्रांचेस हैं। तो इस तरह से ये जो पिडिग्री चलती है वो आप कह सकते हो कि वो किस तरह से है, वो रिजेम्बलेंस देते हैं हम उसे ट्री के साथ, यानी कि जितने भी मजीद ब्रांचेस हैं उन सब की बेस क्या है, उन सब की बेस है उसका ट्रंक, यानी कि जितने भी अब नए मॉडर्न स्पीशीज मौजूद हैं उन सब का एंसेस्टर कॉमन है जिसे हम कहते हैं bacteria. Students, origin of species जैसे डार्विन ने आप कह सकते हो पेश किया, उसका पहला पॉइंट हम डिस्कस कर चुके हैं डिसेंट विद मॉडिफिकेशन और उसका जो सेकंड पॉइंट था वो था natural selection and adaptation. Natural selection and adaptation में यहाँ पर हम तीन पॉइंट को डिस्कस करेंगे या तीन पॉइंट डार्विन ने पेश किए। Number one over production, number two struggle for existence, number three survival of fittest. जिसमें सबसे पहला पॉइंट है over production. According to Darwin जितनी भी स्पीशीज़ हैं जो सिंपल हैं या जो कॉम्प्लेक्स हैं वो उनमें एबिलिटी होती है रिप्रोडक्शन करने की। बेटा ये सारी बातें वो एक तरह से हाइपोथीसिस थी जो कि बाद में रिसर्च के बाद अब जाकर थ्योरी की फॉर्म में आई है। ओवर प्रोडक्शन इसके अकॉर्डिंग लिविंग ऑर्गेनिज्म करते हैं रिप्रोडक्शन और वो अनलिमिटेड रिप्रोडक्शन करते हैं, यानी कि ओवर प्रोडक्शन करते हैं बेबीज़ की। जैसे कि यहाँ पर मैंने तीन एग्जाम्पल दिए, पैरामीशियम की एग्जाम्पल दिए तो पैरामीशियम 24 घंटे में रिप्रोडक्शन करता है, बैक्टीरिया 20 मिनट में रिप्रोडक्शन करता है, स्टार फिश एक सीजन में एक मिलियन एग की प्रोडक्शन करती हैं। तो अगर ये सारी की सारी इसी फॉर्म में रहें, सारे के सारे जिंदा रहें, तो दूसरी स्पीशीज़ के लिए, दूसरे ऑर्गेनिज्म के लिए कोई स्पेस ही ना रहे। इसलिए वो क्या कहते हैं कि सबसे पहला पॉइंट नेचुरल सिलेक्शन का या एवोल्यूशन का ये होता है कि कोई स्पीशी ओवर प्रोडक्शन करती है। लाइक पांच स्पीशीज हैं और पांचों की पांच जो है वो बहुत ही ज़्यादा ओवर प्रोडक्शन करेंगी। नंबर टू, अब वो ये कहता है कि जब वो ओवर प्रोडक्शन कर देते हैं तो उनमें कंपटीशन आ जाता है। ये कंपटीशन यानी कि उनमें क्या आ जाती है, वो स्ट्रगल करने लगते हैं खुद को जिंदा रखने के लिए, क्योंकि बेटा रिसोर्सेज बहुत लिमिटेड हैं और हर स्पीशी के जो वहाँ पर लिविंग ऑर्गेनिजम्स मौजूद हैं उनकी प्रोडक्शन ओवर हो चुकी है, यानी कि उनकी बहुत सारे बेबीज मौजूद हैं। तो वो क्या करेंगे डिफरेंट रिसोर्सेज के लिए, वो रिसोर्सेज क्या हो सकती हैं, वो फूड है, लाइट है, वाटर है, स्पेस है, खुद को जिंदा रखने के लिए वो स्ट्रगल करती रहेंगी। स्ट्रगल क्यों करेंगी बेटा? क्योंकि जितने इन्वायरमेंट में रिसोर्सेज हैं वो लिमिटेड हैं और उनको आप कह सकते हो कंसीव करने वाले, उनको यूज़ करने वाले जो मेंबर्स हैं वो बहुत ज़्यादा हैं, इसलिए उनके दरमियान क्या आ जाएगा, उनके दरमियान कंपटीशन आ जाएगा। वो कंपटीशन दो तरह से होगा, इंट्रा स्पेसिफिक भी होगा और इंटर स्पेसिफिक भी होगा, यानी कि वो दूसरी स्पीशीज़ के साथ भी कंपटीशन में आएंगे और अपनी स्पीशी के मेंबर्स के साथ भी, क्योंकि वो बेबीज उनमें बहुत ज़्यादा हैं तो अपनी स्पीशी के दरमियान भी कंपटीशन में आ जाएंगे। इसमें थर्ड पॉइंट क्या है? थर्ड पॉइंट है सर्वाइवल ऑफ फिटेस्ट। अब सबसे पहला पॉइंट क्या था बच्चों नेचुरल सिलेक्शन का कि ओवर प्रोडक्शन करेंगी डिफरेंट स्पीशीज़ जो एक एरिया को शेयर कर रही होती हैं, वो स्पीशीज़ जब ओवर प्रोडक्शन करेंगी तो उनके अंदर कंपटीशन आ जाएगा। कंपटीशन में वो कहते हैं वही सर्वाइव करेगा जो फिट होगा, यानी कि इतनी जो स्पीशीज़ है हर एक ने थाउजेंड या मिलियन में जो बेबीज प्रोड्यूस किए हैं उनमें इंटर स्पेसिफिक कंपटीशन भी है और इंटर स्पेसिफिक कंपटीशन भी है, तो कंपटीशन के बाद हमेशा वही जिंदा रहेगा जो फिट रहेगा। यानी कि इसे क्या कहा जाता है कि फिट कौन रहेगा, जिसे नेचर सेलेक्ट करेगी। अब सर्वाइवल या फिट होना किस पर डिपेंड कर रहा है? ये डिपेंड कर रहा है जीन्स पर, यानी कि जीन्स या वो वेरिएशन जो उसे आ, उसके पेरेंट्स से मिली है, अगर वो वेरिएशन स्ट्रॉन्ग है काफ़ी तो उनके अंदर चेंजेस आ जाएंगी और वो मॉडिफाई होने के बाद उस एरिया पर सर्वाइव भी कर लेंगे इतना ज़्यादा कंपटीशन होने के बावजूद। ठीक है बच्चों, सबसे पहले क्या था? ओवर प्रोडक्शन। ओवर प्रोडक्शन के बाद हुई struggle for existence. Struggle for existence के बाद क्या होता है कि जब स्ट्रगल तो सारे के सारे करेंगे खुद को जिंदा रखने के लिए, लेकिन कौन बचेगा? बचेगा वही जो उस एरिया में सर्वाइव करेगा। और ये किस पर डिपेंड करता है? ये उनकी सबसे पहले तो उनकी जीन्स पर भी डिपेंड कर रहा होता है कि किस तरह से जो पेरेंट्स से जीन्स आई हैं, अगर उसमें वैरायटी मौजूद है उस एरिया में सर्वाइव करने के लिए या उस चीज़ को आप कह सकते हो बर्दाश्त करने के लिए, तो वो वहाँ पर सर्वाइव भी करेंगे। नंबर टू, अब वो कहता था कि एवोल्यूशन कैसे हुई। इस थर्ड पॉइंट के बाद हुई एवोल्यूशन के ओवर प्रोडक्शन हुई। ओवर प्रोडक्शन के बाद जिसने जिद्दोजहद की, स्ट्रगल की खुद को जिंदा रखने के लिए, पर जो जिंदा रहा उसके अंदर चेंजेस आ चुकी हैं। ये चेंजेस कौन सी हैं? ये वो चेंजेस हैं जो उन्हें उस एनवायरनमेंट में सर्वाइव करवाएंगी, और ये चेंजेस उसके पेरेंट्स में नहीं थी, क्योंकि पेरेंट्स में इतना ज़्यादा आप कह सकते हो कंपटीशन भी नहीं था। जब ओवर प्रोडक्शन हुई तो अपनी स्पीशी के डिफरेंट मेंबर्स में भी और डिफरेंट स्पीशीज के मेंबर्स में भी कंपटीशन आ गया। कंपटीशन के बाद वही सर्वाइव उस जगह पे कर कर सके जो एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग मॉडिफाई हुए या फिर उन्होंने अपने अंदर चेंजेस लेकर आई, और इस तरह से एक स्पीशी दूसरे स्पीशी में कन्वर्ट हो गई। यानी कि कौन सा प्रोसेस हुआ? प्रोसेस हुआ एवोल्यूशन। तो बच्चों आज हमने डिस्कस किया डार्विन की एक थ्योरी को जिसे थ्योरी ऑफ naturalselection भी कहते हैं, और उस एसे को जो था Origin of Species, जिसके दो मेन पॉइंट थे। Number one, descent withmodification, number two, naturalselection and adaptation. और समरी इसकी क्या है बच्चों? समरी स्टूडेंट्स ये बनती है कि एनवायरनमेंट में जब कंपटीशन बढ़ जाता है तो उस एरिया में फूड के लिए या फिर आप कह सकते हो सर्वाइवल के लिए, वाटर के लिए, स्पेस के लिए, खुद को ज़िंदा रखने के लिए स्ट्रगल करनी पड़ती है। और स्ट्रगल करने के लिए भी कौन रिस्पॉन्सिबल हैं? जो उनके अंदर जीन्स मौजूद होती हैं। अब किस तरह से एक स्पीशी में, उस एरिया के एक स्पीशी में कुछ चेंजेस आई और वो डिफरेंट स्पीशीज में कन्वर्ट होती चली गई, इसी को कहा जाता है थ्योरी ऑफ naturalselection या Origin of Species.